नमस्कार, जय हिंद। मैं दीपक अपने YouTube channel DS24 study में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का साइंस का स्पेशल सीरीज में पार्ट छः होने वाला है। इससे पहले हम पांच वीडियो अपलोड कर चुके हैं, साथ ही साथ स्टैटिक जीके का छत्तीस वीडियो भी अपलोड कर चुके हैं। अगर आप देखना चाहते हैं, दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, आप डायरेक्ट जाके चेकआउट कर सकते हैं। चलिए बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। पिछले पांच पार्टों में टोटल हम लोगों ने अड़सठ क्वेश्चन कर चुके हैं। आज उनसठ से हम लोग आगे बढ़ेंगे। क्या है सवाल? मतदाताओं, वोटर्स की जो उंगलियों पर लगाया जाने वाला मार्क होता है, स्याही होता है, वो कैसे बनता है आपको बताना है। वोटर्स के जो फिंगर पे लगता है ना मार्क, वही बताना है आपको। तो वो होता है आपका सिल्वर नाइट्रेट का। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, silver nitrate. Option number C है सिल्वर ब्रोमाइड, ए जी बी आर। इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है? फोटोग्राफी में किया जाता है। जो निगेटिव होता था ना पहले, निगेटिव को साफ करने के लिए फोटोग्राफी का इस्तेमाल किया जाता है, सॉरी सिल्वर ब्रोमाइड का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी है सिल्वर आयोडाइड। सिल्वर आयोडाइड आपका जो रेनफॉल होता है ना, कृत्रिम रेनफॉल, आर्टिफिशियल रेनफॉल कराने के लिए, याद रखिएगा आर्टिफिशियल रेनफॉल है, ठीक है, कृत्रिम वर्षा के लिए। पहला ऑप्शन है आपका A G C L two silver chloride. Silver chloride को हम हॉर्न सिल्वर बोलते हैं, H O R N horn silver, Hindi में भी हॉर्न ही बोलते हैं, ठीक है, हॉर्न सिल्वर हिंदी में भी बोलते हैं। अब बात आ गया सिल्वर का। सिल्वर का मतलब क्या होता है? चांदी। चांदी को किस संकेत से डिनोट किया जाता है? एजी से। एजी, एजी का मतलब क्या होता है? अर्जेंटम। अर्जेंटम से एजी को लिया गया है। मास सैंतालीस होता है, सैंतालीस होता है। डी ब्लॉक का एलिमेंट होता है। अयस्क क्या क्या नाम है? चांदी के अयस्क का नाम अर्जेंटाइट है, अर्जेंटाइट। सिल्वेनाइट नहीं, सिल्वेनाइट और कैल्वेराइट दोनों आपका किसका अयस्क है? ये दोनों आपका गोल्ड का अयस्क है, जिसको कि हम ऑरम ए यू से दर्शाते हैं। और ऑरम का आपका एटॉमिक नंबर 79 होता है। ये भी आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट है, चाहे आपका चांदी हो या फिर सोना हो, दोनों आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट है। चांदी आपका विद्युत मतलब इलेक्ट्रिसिटी और हीट दोनों का सबसे अच्छा कंडक्टर कौन सा होता है? चांदी ही होता है, सिल्वर ही होता है। मैलिएबिलिटी मतलब आघातवर्धता। आघातवर्धता आपका कोई भी मेटल का ऐसा प्रॉपर्टी है, ऐसा गुण है जिसके कारण उसको पतले चादर के रूप में उसको ढाला जा सकता है। एक होता है तन्यता, डक्टिलिटी जिसको हम बोलते हैं। किसी भी धातु का ऐसा गुण होता है जिसमें उसका वायर के रूप में, तार के रूप में उसको खींचा जा सकता है। आपको पता है डक्टिलिटी सबसे ज़्यादा किसका होता है? तन्यता। तन्यता सबसे ज़्यादा आपका गोल्ड का होता है। एक ग्राम गोल्ड से लगभग दो किलोमीटर लंबा तार खींचा जा सकता है आपका गोल्ड से, सोना से। मेलिएबिलिटी, मेलिएबिलिटी आपका सोने के बाद चांदी में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। सबसे ज़्यादा डक्टिलिटी मतलब तन्यता और मेलिएबिलिटी मतलब आघात बढ़ता किसमें पाया जाता है? गोल्ड में। और सेकेंड स्थान पे आपका मेलिएबिलिटी आपका सिल्वर में पाया जाता है। सिल्वर के सतह पे, चांदी के सतह पे एक काले रंग का परत चढ़ जाता है। किसका चढ़ता है? सिल्वर सल्फाइड का, ठीक है। और क्या बोला जाता है कि चांदी के चम्मच में अंडा नहीं खाना चाहिए, क्योंकि अंडे में सल्फर होता है। चांदी के चम्मच पे ब्लैक रंग का, काले रंग का धब्बा बनाता है, ठीक है। इतना सारा चीज़ आप सिल्वर के बारे में याद रखिएगा। चलिए हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्या है? सत्तर नंबर क्वेश्चन, आवर्त सारणी पीरियोडिक टेबल में सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक बताना है आपको। मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट बताना है कौन सा है। तो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव आपका आवर्त सारणी में कौन सा है? फ्लोरीन। अगर यहीं पे पूछता कि मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव कौन है तब आप क्या बताते? इसमें से ऑप्शन में से है ही नहीं, वो है आपका सीजियम। सीजियम, फ्लोरीन और सीजियम आप सुने होंगे कि फ्लोरीन आपका सत्रहवां ग्रुप, कौन सा? सत्रहवां समूह का एलिमेंट है। याद किए थे हम लोग कौन सा? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटीन, ये आपका सत्रहवां ग्रुप का एलिमेंट है, ठीक है। सीजियम आपका पहला ग्रुप का एलिमेंट है। क्या हम लोग याद किया था? हेलिना की रब से फरियाद है, ली ना की रब से फरियाद, ठीक है। Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रेंसियम। यहाँ पे देख लीजिए सीजियम है ना, यही आपका सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है और आपका फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। सत्रहवां ग्रुप जो कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटीन है, ये आपका पी ब्लॉक का एलिमेंट है, जबकि आपका सीजियम वाला जिस ग्रुप में एलिमेंट है, मतलब पहले ग्रुप आपका एस ब्लॉक का एलिमेंट है। देख लीजिए पीरियोडिक टेबल में ये आपका एस ब्लॉक है, दोनों के दोनों आपका पहला ग्रुप और दूसरा ग्रुप आपका एस ब्लॉक का एलिमेंट है। इधर वाला जितना बच गया इधर से ये आपका पी ब्लॉक का एलिमेंट है, बीच वाला आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट है और नीचे वाला आपका एफ ब्लॉक का है। ये लेंथियम और एक्टिनम जो है ना, ये आपका एफ सॉरी डी ब्लॉक का एलिमेंट है जो कि यहाँ पे आएगा। इसके बाद जो एलिमेंट बचा हुआ है ये सारा का सारा आपका एफ ब्लॉक का एलिमेंट है। एफ ब्लॉक में टोटल अट्ठाईस एलिमेंट होते हैं, डी ब्लॉक में चालीस एलिमेंट होते हैं। टोटल कितना होते हैं? चालीस। उसके बाद आपका पी ब्लॉक में थर्टी सेवन एलिमेंट होते हैं और एस ब्लॉक में टोटल तेरह एलिमेंट होते हैं।
आपको मिनिमम एस ब्लॉक और पी ब्लॉक को याद करना पड़ेगा। ट्रिक क्या क्या बताया था मैंने, पहले भी बता चुके हैं आपको कि फर्स्ट ग्रुप याद करने के लिए है ली ना की रब से फरियाद, ये आपका फर्स्ट ग्रुप का ट्रिक है। सेकेंड ग्रुप है, इसको याद करने के लिए क्या ट्रिक था, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। जो आपका तेरहवां ग्रुप था ये आपका पी ब्लॉक में है, ठीक है। आपको डी ब्लॉक का याद करने का कोई ज़रूरत नहीं है, बस बस आपको बस इतना याद करना है ऊपर वाले का, मतलब 21 एटॉमिक नंबर से 30 नंबर एटॉमिक नंबर तक, स्कैंडियम से जिंक तक बस याद कर लीजिए, बस यही है काफ़ी डी ब्लॉक के लिए। पी ब्लॉक के लिए आपको इतना सारा याद करना पड़ेगा। जो आपका तेरहवां ग्रुप है, तेरहवां समूह है, ए वाला है, ये आपका चौदहवां है, ये आपका पंद्रहवां है, ये सोलहवां है, ये सत्रहवां है और ये अठारहवां है। जो आपका तेरहवां ग्रुप है जिसको हम बोरोन फैमिली बोलते हैं, इसको कैसे याद करेंगे, बैगन आलू गाजर इन थैला, मतलब बोरोन, एल्युमिनियम, गैलियम, इंडियम और टिटियम। जो आपका कार्बन फैमिली है जो कि आपका चौदहवें ग्रुप का है, कैसे याद करेंगे, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टीन और लेड। कैसे याद करना है इसको, कहे सीता जी सुन प्रभु। पंद्रहवा group nitrogen family, nitrogen, phosphorus, arsenic और एंटीमनी और बिस्मथ। कैसे याद करेंगे इसको, नल्ला पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया सब बीमार। क्या बोला मैंने, नल्ला पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया सब बीमार। आपका सोलह number group oxygen, sulphur, selenium, tellurium और पोलोनियम। कैसे इसको याद करना है, ओल्ड स्टाइल से टे पो। क्या बोला मैंने, ओल्ड स्टाइल से टे पो, ठीक है। सत्रह नंबर और अठारह नंबर तो आपको याद ही होंगे, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटिन। और आपका अठारहवां जो ग्रुप है, अठारहवां समूह है, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ठीक। जो आपका पहला ग्रुप है, पहला आपका समूह है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एल्कली मेटल, क्षारीय धातु बोलते हैं। जो आपका सेकेंड ग्रुप है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एल्केलाइन अर्थ मेटल, मतलब क्षारीय मृदा धातु के नाम से इसको हम बोलते हैं। जो आपका तेरहवां ग्रुप है इसको हम क्या बोलते हैं, बोरोन फैमिली। बोरोन ऊपर में है इसीलिए इसको हम बोरोन फैमिली के नाम से जानते हैं। जो चौदह नंबर ग्रुप है ऊपर में कार्बन है इसीलिए इसको हम कार्बन फैमिली के नाम से जानते हैं। जो आपका पंद्रहवां ग्रुप है ऊपर में नाइट्रोजन है इसीलिए इसको हम नाइट्रोजन फैमिली के नाम से जानते हैं। लेकिन एग्जाम में जो आपका पंद्रहवां ग्रुप है ना, इसको किसी और नाम से देता है, निकोजेन के नाम से, निकोजेन फैमिली के नाम से देता है। पी साइलेंट रहता है, निकोजेन फैमिली इसका नाम है, पंद्रहवें ग्रुप का, इसको आपको याद रखना है। जो आपका सोलहवां ग्रुप है ऑक्सीजन फैमिली, इसका भी एक नाम है, क्या नाम है, चैल्कोजेन फैमिली।
चाइल्को जेन फैमिली और ऑक्सीजन फैमिली दोनों बोलते हैं। जो सत्रह नंबर ग्रुप है इसको हैलोजन फैमिली बोलते हैं, पता ही होगा हैलोजन फैमिली। जो अठारहवां ग्रुप है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं नोबल गैस, इनर्ट गैस, या फिर हिंदी में अक्रिय गैस बोलते हैं, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon को। ठीक है, चलिए इतना सारा आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्या है, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित तत्वों में से तेरहवें समूह तेरहवां ग्रुप से संबंधित नहीं है, आपको बताना है कि कौन सा एलिमेंट है इस चारों में से जो कि आपका तेरहवें ग्रुप से संबंधित नहीं है। तेरहवां ग्रुप अभी हमको बताए थे कौन सा, बोरोन फैमिली वाला। क्या बताए थे आपको ट्रिक, बैगन, आलू, गाजर, इन, इन थैला, थैला क्या था, बोरॉन, एल्युमिनियम, गैलियम, इंडियम और टीटियम। देख लीजिए तेरहवां ग्रुप से बोरॉन है, एल्युमिनियम है, गैलियम है, लेकिन टीन नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। टीन आपका चौदहवें ग्रुप का एलिमेंट है। चौदहवां ग्रुप कार्बन फैमिली था। क्या ट्रिक बताए थे आपको, कहे सीता जी सुनो प्रभु, मतलब कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टीन और लेड। ठीक है, तो टीन आपका चौदहवें ग्रुप का एलिमेंट है, जबकि ऊपर का तीनों बोरॉन, एल्युमिनियम और गैलियम आपका तेरहवें ग्रुप का एलिमेंट है। ठीक है, तो आपको ऐसे क्वेश्चन करने के लिए पी ब्लॉक का और एस ब्लॉक का सारा एलिमेंट याद होना पड़ेगा। मतलब पहला ग्रुप और दूसरा ग्रुप आपका एस ब्लॉक का, और तेरहवां ग्रुप से लेके अठारहवां ग्रुप तक आपका पी ब्लॉक का एलिमेंट आपको नाम कम से कम याद होना चाहिए। देख लीजिए पीरियोडिक टेबल में ये है आपका तेरहवां ग्रुप बोरॉन फैमिली वाला, बोरॉन, एल्युमिनियम, गैलियम, इंडियम और टीटीएम। इसमें से आपका तीनों ऊपर का था, बोरॉन, एल्युमिनियम और गैलियम था, लेकिन जो टीन है आपका चौदहवें ग्रुप का एलिमेंट है, इसीलिए टीन यहाँ से एक्स्ट्रा हो गया था, इसीलिए टीन आपका आंसर होता। ठीक है, आप ट्रिक को कहीं भी लिख भी सकते हैं कि कैसे इसको याद करना है। बैगन, आलू, गाजर, इन थैला, कहे सीताजी सुनो प्रभु, नल्ला पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया सब बीमार, ओल्ड स्टाइल से टेपो। ठीक है, हेलिना की रब से फरियाद, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। ठीक है, इतना सारा चीज़ अब याद करिएगा। नेक्स्ट क्या है, चौथा कक्षा फोर्थ सेल में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। मान लीजिए ये आपका न्यूक्लियस है, नाभिक है, ये आपका पहला सेल, ये आपका दूसरा सेल।
तीसरा सेल और ये आपका चौथा सेल है। ये जो पहला सेल है, पहला सेल को क्या बोलते हैं हम? के बोलते हैं। सेकेंड सेल को एल बोलते हैं, थर्ड सेल को एम बोलते हैं और फोर्थ सेल को एन बोलते हैं। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पहले सेल में कितना हो सकते हैं? दो हो सकते हैं। एल सेल में मतलब सेकेंड सेल में कितने मैक्सिमम नंबर इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? आठ हो सकते हैं। थर्ड सेल में अठारह हो सकते हैं और एन सेल में मतलब चौथे सेल में बत्तीस हो सकते हैं। इसका फॉर्मूला आपको हम बताए थे टू एन स्क्वायर। एन क्या था? नंबर ऑफ सेल था। जिस भी सेल में आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालना है ना, बस वो पुट कर दीजिए। यहाँ आपको चौथे सेल में पूछा था, फोर्थ सेल में, तो यहाँ पे चार पुट कर दीजिए। तो दो गुना चार का स्क्वायर, चार का स्क्वायर सोलह गुना दो बत्तीस। तो यहाँ पे आपका चौथे सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा? बत्तीस। आपका ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्या है? 73 नंबर क्वेश्चन, पृथ्वी की भू प्रपर्टी पे मतलब अर्थ क्रस्ट होता है, अर्थ क्रस्ट पे सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कौन सा धातु है, कौन सा आपका मेटल है? तो आपका अर्थ क्रस्ट पे सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला मेटल है आपका एल्युमिनियम। ठीक है, पहला है आपका एल्युमिनियम सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला। अगर दूसरा पूछता तब आपका हो जाता आयरन, अगर तीसरा पूछता तब आपका हो जाता कैल्शियम। आपको तीनों याद करना है। अगर भू प्रॉपर्टी पे ही पूछता और यहाँ पे धातु की जगह तत्व पूछ लेता, तत्व एलिमेंट के बारे में पूछ लेता, तब आपको क्या आंसर लगाना पड़ता? तब आपको ऑक्सीजन आंसर लगाना पड़ता कि भू प्रॉपर्टी पे सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन पहला, और दूसरे स्थान पे कौन सा तत्व है? दूसरे स्थान पे आपका सिलिकॉन है। अगर यहीं पे यूनिवर्स में पूछ लेता, ब्रह्मांड में पूछ लेता कि ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, तब आपका हाइड्रोजन आंसर होता कि ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? हाइड्रोजन है। नेक्स्ट क्या है? 74 नंबर क्वेश्चन, यांत्रिक ऊर्जा, मैकेनिकल एनर्जी इसको बोलते हैं, वेव नहीं, मैकेनिकल वेव नहीं है, मैकेनिकल एनर्जी है। ठीक है, क्या होता है इसमें से? तो मैकेनिकल एनर्जी, यांत्रिक ऊर्जा आपका गतिज ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी प्लस आपका पोटेंशियल एनर्जी, दोनों का समेशन होता है, दोनों का सम होता है। ये दोनों को जोड़ देने के बाद आपका मैकेनिकल एनर्जी, यांत्रिक ऊर्जा मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी। पोटेंशियल एनर्जी है जो ऊपर में लिखा हुआ है। ठीक है, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? एक बटे दो M V square plus potential energy मतलब स्थितिज ऊर्जा क्या होता है, एम जी एच। अगर आप यहाँ से एम कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, एम कॉमन में आएगा, क्या बचेगा, V square by two, V square by two plus G H. ये आपका मैकेनिकल एनर्जी का फॉर्मूला है, इसको याद रखिएगा, जो कि आपका समेशन होता है काइनेटिक एनर्जी प्लस आपका पोटेंशियल एनर्जी का, मतलब गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग होता है आपका यांत्रिक एनर्जी। नेक्स्ट क्या है, 75 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसी भी समान समूह सेम ग्रुप में मौजूद तत्वों का समान क्या होता है, इसमें से आपको बताना है। कोई भी एक ग्रुप ले लीजिए, 18 ग्रुप होते हैं, कोई भी एक ग्रुप उठा लीजिए, उसमें से बताना है कि सेम क्या होता है। क्या एटम का साइज सेम होगा या फिर number of valence electron same होगा, क्योंकि आपका एटॉमिक मास तो सेम नहीं हो सकता है, ना ही एटॉमिक नंबर सेम हो सकता है, तो ये दोनों तो नहीं होगा। बच गया आपको दोनों में से बताना है कौन सा सेम होगा। आपका पहला ऑप्शन है एटॉमिक साइज, परमाणु आकार। कोई भी ग्रुप में नीचे जाइएगा, यही मेरा ग्रुप है, समूह है, तो कोई भी ग्रुप में नीचे जाइएगा ना तो आपका एटम का साइज बढ़ता है, बढ़ता है। सेम पीरियड में, सेम आवर्त में आपका एटम का साइज क्या है, घटता है। क्यों घटता है, इधर क्यों बढ़ता है? यहाँ पे एटम का साइज घटता क्यों है? इसलिए घटता है क्योंकि एक ही पीरियड में, एक ही आवर्त में नंबर ऑफ सेल, कक्षाओं का संख्या तो सेम होता है, लेकिन एटॉमिक नंबर बढ़ते चला जाता है। नाभिक में आपका प्रोटॉन का संख्या बढ़ते चला जाएगा। जब आपका नाभिक में प्रोटॉन का संख्या बढ़ते चला जाएगा और नंबर ऑफ सेल फिक्स होता है, तो आपका जो बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ जाता है, इसीलिए साइज छोटा हो जाता है। इधर आपका सेम ग्रुप में, सेम समूह में क्या होता है, प्रोटॉन का संख्या न्यूक्लियस में तो बढ़ता है, साथ ही साथ में आपका जो नंबर ऑफ सेल है ना, इधर बढ़ते चला जाता है। इधर नंबर ऑफ सेल सेम था, इसीलिए छोटा होते चला जा रहा था, लेकिन ग्रुप में नंबर ऑफ सेल आपका इंक्रीज होते चला जा रहा था, इसीलिए आपका प्रोटॉन था न्यूक्लियस में, इलेक्ट्रॉन जो बाहर की कक्षा में था इस पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम लगाने पा रहा था, क्योंकि नंबर ऑफ सेल बढ़ते चला जा रहा है। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम लगने के कारण आपका एटम का साइज बढ़ते चला जाएगा सेम ग्रुप में, और सेम पीरियड में एटम का साइज घटते चला जाएगा।
तो यहाँ से तो क्लियर हो गया कि सेम ग्रुप में आपका एटम का साइज सेम नहीं हो सकता है, इसीलिए थर्ड ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी क्या है, number of valence electron same होना चाहिए, यही आपका आंसर सही होगा। क्यों होगा कि नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन आपका सेम ग्रुप में सेम होते हैं। मान लीजिए कोई सेम ग्रुप का एलिमेंट ले लीजिए, आप इसको हम हटा देते हैं, कोई भी सेम ग्रुप का एलिमेंट ले लीजिए। मान लीजिए एक सेम ग्रुप आप ले लीजिए, सेकेंड ग्रुप ले लीजिए, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। यहाँ पे आपका बेरिलियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, चार, मैग्नीशियम का बारह होता है, बारह। तो इसका देख लीजिए फर्स्ट सेल में आपका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएंगे, दो, और नेक्स्ट वाले में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दो हो जाएंगे। मैग्नीशियम पहले सेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आठ, दूसरे वाले में आठ, आठ दो दस, और तीसरे वाले में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दो हो जाएंगे। यहाँ पर देख लीजिए बाहरी कक्षा में उपस्थित नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को तो ही हम क्या बोलते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। ये आपका मान लीजिए न्यूक्लियस है, ये आपका पहला सेल है, ये आपका दूसरा सेल है, ये आपका आउटर सेल है। तो आउटर सेल में मौजूद नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को ही हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। तो आउटर सेल देख लीजिए, बेरिलियम का चार होता है एटॉमिक नंबर, तो पहले सेल में दो, नेक्स्ट सेल में दो, ठीक है। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का बारह एटॉमिक नंबर होता है, तो पहले सेल में दो, नेक्स्ट सेल में आठ, उसके अगले सेल में दो इलेक्ट्रॉन। तो आउटर सेल में मौजूद नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहलाता है। तो सेम ग्रुप का दोनों एलिमेंट है, बेरिलियम भी और मैग्नीशियम भी, इसीलिए हम बोल सकते हैं कि एक ही ग्रुप में आ, आपका number of valence electron same होगा, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्या है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पे कार्य करता है? आपका हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पे काम करता है, न्यूक्लियर फ्यूजन पे काम करता है। नाभिकीय संलयन में, न्यूक्लियर फ्यूजन में आपका छोटे छोटे नाभिक मिलकर एक बड़ा नाभिक बनाते हैं और नाभिकीय विखंडन में आपका एक बड़ा नाभिक छोटे छोटे नाभिक में टूटता है। हाइड्रोजन बम आपका न्यूक्लियर फ्यूजन पे, अगर यहीं पे पूछता कि एटम बम, एटम बम किस पे काम करता है, तब आपको बताना पड़ता न्यूक्लियर फ्यूजन पे। Atom bomb nuclear fusion, hydrogen bomb आपका न्यूक्लियर फ्यूजन, संलयन और विखंडन हिंदी वाले बच्चे याद करेंगे। तीसरा ऑप्शन है आपका रेडिएशन। ये आपका हीट ट्रांसफर करने का एक मेथड है। रेडिएशन में किसी भी मीडियम का जरूरत नहीं पड़ता है। जैसे सूर्य का प्रकाश हमारे तक डायरेक्ट पहुंच रहा है, तो किस फॉर्म में पहुंचता है, क्या इसको किसी मीडियम की जरूरत पड़ता है? नहीं पड़ता है। तो वही कहलाता है आपका रेडिएशन। हीट ट्रांसफर के लिए तीन मेथड आवश्यक है। कौन कौन सा? कंडक्शन, कंडक्शन।
कन्वेक्शन और रेडिएशन। हिंदी में बोलते हैं चालन, संवहन और विकिरण। हीट के बारे में कल आपको इस तीनों मेथड से रिलेटेड आपको हम बताएंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे बताने लगे तो वीडियो थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो जाएगा। कल आपको हम पक्का तीनों के बारे में बताएंगे, चालन, संवहन और विकिरण के बारे में। सूर्य में जो एनर्जी निकलता है ना, वो भी आपका न्यूक्लियर फ्यूजन पे ही काम करता है, नाभिकीय संलयन पे काम करता है। नेक्स्ट क्या है, जब पीएच का मान 7 से 14 की ओर बढ़ता है तो यह निम्नलिखित दर्शाता है। जब पीएच का वैल्यू, अ, 0 से सात, 7 आपका न्यूट्रल होता है और 7 से आगे बढ़ता है तब क्या होगा, 7 से 14 की तरफ जाने पे आपका, अ, हाइड्रोक्साइड आयन का कंसंट्रेशन बढ़ते चला जाता है और 7 से 0 की तरफ आने पे आपका हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन बढ़ते चला जाता है। 7 से 0 की तरफ आने पे आपका अम्लीय प्रकृति बढ़ते चला जाता है और 7 से 14 की तरफ जाने पे आपका क्षारीय प्रकृति बढ़ते चला जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, OH आयन का सांद्रता बढ़ते चला जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 7 से 14 की ओर। पीएच स्केल, पीएच स्केल को किसने दिया था, सोरेनसन ने दिया था। सोरेनसन भाई साहब ने पीएच स्केल दिया था। नेक्स्ट 78 नंबर क्वेश्चन, एक वस्तु को अवतल दर्पण के सामने उसका वक्रता केंद्र, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस बिंदु, फोकस पॉइंट के बीच स्थित एक पॉइंट पर रखा गया है तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा आपको बताना है। देख लीजिए फिगर, एक वस्तु को सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस पॉइंट के बीच रखा गया है तो इसका इमेज सेंटर से, सेंटर ऑफ कर्वेचर से, वक्रता केंद्र से पीछे बनेगा और वो भी उल्टा बनेगा, बड़ा बनेगा। उल्टा मतलब इन्वर्टेड बनेगा, इंग्लिश में इन्वर्टेड और हिंदी में उल्टा, और वस्तु से बड़ा बनेगा, लार्ज बनेगा और आपका रियल बनेगा, क्योंकि मिरर के साइड में ही इमेज बन रहा है तो आपका रियल होगा। मिरर के पीछे बनता तब आपका वर्चुअल होता, आभासी होता, लेकिन यहाँ पे मिरर के साइड में ही बन रहा है इसीलिए रियल होगा। आपको हम पहले भी बता चुके हैं कि जो भी इमेज आपका रियल होगा वो आपका इन्वर्टेड होगा, उल्टा होगा, और जो भी इमेज आपका, अ, वर्चुअल होगा ना, वर्चुअल होगा वो आपका इरेक्ट होगा, मतलब सीधा होगा। आभासी और सीधा एक साथ होगा और उल्टा और वास्तविक दोनों एक साथ होगा। बड़ा छोटा तो हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन रियल और इन्वर्टेड साथ में, इरेक्ट और वर्चुअल दोनों साथ में, मतलब सीधा और आभासी साथ में और वास्तविक और उल्टा दोनों साथ में। नेक्स्ट क्या है, 79 नंबर क्वेश्चन, अमलगम। अमलगम क्या है? तो अमलगम आपका ऑप्शन नंबर डी, पारा और मेटल दोनों मिल के बनाते हैं। जब भी आपका मरकरी मेटल के साथ रिएक्शन करता है ना, तब आपका अमलगम का निर्माण होता है। पारा H G, symbol H G होता है, इसका एटॉमिक नंबर परमाणु क्रमांक कितना होता है? 80। इसका अयस्क का क्या नाम है? सीनेबार, सीनेबार इसका अयस्क का नाम है। पारा को क्विक सिल्वर के नाम से जानते हैं, क्विक सिल्वर के नाम से इसको हम जानते हैं। आपका पारा का यूज कहाँ कहाँ होता है? पारा का यूज आपका थर्मामीटर में किया जाता है। पहले आप देखते देखे होंगे कि एक शीशे का बना होता है पेंसिल के आकार का, जिसको कि हम बुखार मापने के लिए अपने मुंह में या फिर अपने बगल में लेते थे। उसमें भी आपका पारा भरा रहता था, मरकरी भरा हुआ होता था। आ, मरकरी का यूज आपका बैरोमीटर में किया जाता है। एग्जाम में बैरोमीटर से क्या क्वेश्चन पूछता है कि जब भी आपका मरकरी का लेवल बढ़ता है तो क्या होता है, मरकरी का लेवल जब भी नीचे गिरता है तो क्या होता है, और एकाएक नीचे गिरता है, एकाएक फॉल करता है तब क्या होता है। मरकरी का लेवल जब ऊपर चढ़ता है तो मौसम साफ होता है, मरकरी का लेवल जब नीचे गिरता है तो पानी आता है, बारिश होता है, और एकाएक नीचे गिरता है तो तूफान आने का खतरा होता है। ठीक है, इतना सारा चीज़ आप पारा से याद करिएगा, जिसका सिंबल एच जी होता है। चलिए हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्या है, एक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था से चलना प्रारंभ करता है, दो सेकंड में पाँच मीटर पर सेकंड की गति प्राप्त कर लेता है, इसका त्वरण क्या होगा आपको बताना है। स्थिर अवस्था है, ठीक है, मतलब स्टार्टिंग में वह स्थिर था, रेस्ट में था, तो उसका प्रारंभिक चाल यू क्या हो जाएगा, जीरो। ठीक है, टाइम दिया हुआ है आपका दो सेकेंड, दो सेकेंड टाइम दिया हुआ है, और फाइनल वेलोसिटी कितना दिया हुआ है, v पाँच मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है। इनिशियल वेलोसिटी प्रारंभिक चाल जीरो, फाइनल वेलोसिटी अंतिम वेग आपका पाँच दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है, और आपसे त्वरण पूछ रहा है, एक्सेलरेशन क्या होगा आपको बताना है। जो गति का पहला नियम है क्या था formula, v is equal to U plus A T. यहाँ पे आपका v क्या है, फाइनल वेलोसिटी है, ये आपका प्रारंभिक वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन है, ये टाइम है। तो फाइनल वेलोसिटी पाँच दिया हुआ था, u आपका जीरो हो जाएगा, एक्सेलरेशन आपको निकालना था और टाइम आपको दो सेकंड का दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको टू ए बराबर कितना हो जाएगा, पाँच, तो ए बराबर दो पॉइंट पाँच मीटर पर सेकेंड इसका आंसर हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्या है, इक्यासी नंबर क्वेश्चन, किसी वस्तु के मुक्त रूप से गिरने के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा इसके रास्ते में किसी एक बिंदु पर बढ़ जाती है। कोई भी वस्तु मुक्त रूप से गिर रही है, नीचे गिर रही है, तो किसी भी पॉइंट पे उसका एक एनर्जी जो है बढ़ जाता है, वो एनर्जी है आपका गतिज ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी। जैसे जैसे आप धरती के नज़दीक पहुंचता है ना, तो काइनेटिक एनर्जी आपका बढ़ते चला जाता है और पोटेंशियल एनर्जी कम होते चला जाता है। काइनेटिक एनर्जी गतिज ऊर्जा बढ़ेगा और पोटेंशियल एनर्जी स्थितिज ऊर्जा आपका घटेगा जैसे जैसे नज़दीक आएगा बॉल। आपका जो पहला ऑप्शन है मैकेनिकल एनर्जी। मैकेनिकल एनर्जी आपको बताएं हम कि दोनों का समेशन होता है, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का। यहीं पे आपको पूछता कि एक बॉल है, मान लीजिए एक बॉल है, एक बॉल को ऊपर फेंका गया है, ऊपर जाके बॉल दोबारा नीचे आ गया है, तो बताना है कि इसमें कांस्टेंट क्या होगा, फिक्स क्या होगा। तो इसमें से फिक्स होता है आपका मैकेनिकल एनर्जी। ऐसा क्यों होता है, मान लीजिए बॉल यहाँ से फेंके आप, तो आपका काइनेटिक एनर्जी गतिज ऊर्जा धीरे धीरे कम होगा ऊपर जाने पे, क्योंकि आपका ग्रेविटेशन फोर्स उसको नीचे खींचता है, तो धीरे धीरे काइनेटिक एनर्जी कम होते जाता है और इधर आपका पोटेंशियल एनर्जी स्थितिज ऊर्जा आपको बढ़ता चला जाता है। हाईएस्ट पॉइंट पे आपका पोटेंशियल एनर्जी स्थितिज ऊर्जा मैक्सिमम हो जाता है और यहाँ पे वेलोसिटी बॉल का जीरो हो जाता है। धीरे धीरे जब बॉल नीचे गिरता है तो आपका काइनेटिक एनर्जी बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है और पोटेंशियल एनर्जी आपका घटता चला जाता है। ठीक है, इसीलिए तो बोला था कि जब बॉल मुक्त रूप से गिरता है, देख लीजिए बॉल यहाँ से मुक्त रूप से नीचे गिर रहा है, इस केस में आपका काइनेटिक एनर्जी बढ़ रहा है और पोटेंशियल एनर्जी आपका घट रहा है। ये तो पूछा था कि कौन सा एनर्जी एक बिंदु पे जाके बढ़ जाता है, तो किसी एक बिंदु पर जाके आपका काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाता है, गतिज ऊर्जा आपका बढ़ जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित ऑक्साइड में से अम्ल के साथ साथ बेस मतलब क्षार के साथ भी अभिक्रिया करता है। एसिड के साथ तो करता भी है, साथ साथ में क्षार के साथ भी अभिक्रिया करता है, तो वो है आपका उभयधर्मी ऑक्साइड, एम्फोटेरिक ऑक्साइड इसको हम बोलते हैं। एम्फोटेरिक ऑक्साइड का कुछ एग्जाम्पल पूछता है एग्जाम में, तो आपका aluminium oxide A L two O three, zinc oxide, zinc oxide लेड ऑक्साइड, ये सब आपका एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है, उभयधर्मी ऑक्साइड होता है। नेक्स्ट क्या है 83 नंबर क्वेश्चन, जब तत्वों को द्रव्यमान संख्या के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो पहले तत्वों के गुणधर्म प्रत्येक आठवें तत्व के गुणधर्म के समान होते हैं। ऐसा किसने बोला था? तो ऐसा न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत, ऑक्टेव लॉ ऑफ न्यूलैंड में था। सारे गामा पाधा निशा के टर्म में जो आपका जो गाने का नोट है ना, सारे गामा पाधा निशा, उसी के बारे में बताए थे, कौन? न्यूलैंड ने बताया था। ठीक है कि प्रत्येक आपका पहला तत्व आठवें तत्व के समान गुणधर्म रखता है, सेम केमिकल प्रॉपर्टीज रखता है। न्यूलैंड के समय टोटल छप्पन एलिमेंट ज्ञात थे, जबकि जो मेंडलीफ के समय टोटल आपका तिरसठ एलिमेंट ज्ञात थे। नेक्स्ट क्या है 84 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल हमारे पेट में उत्पन्न होता है? तो हमारे पेट में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उत्पन्न होता है, जिसको कि हम एच सी एल बोलते हैं। Option number C lactic acid. कल परसों का क्लास आपको हम बताए थे जब भी ग्लूकोज टूटता है तो पायरुवेट एसिड में टूट जाता है, और ये पायरुवेट जब भी उसको ऑक्सीजन का अभाव होता है ना, जब भी कभी ऑक्सीजन मिलता है कभी नहीं मिलता है, ऑक्सीजन के अभाव में आपको लैक्टिक एसिड बन जाता है, और लैक्टिक एसिड आपके बॉडी में पेन होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जवाबदेह है। इसी कारण आपको बॉडी में पेन महसूस होता है लैक्टिक अम्ल के कारण ही। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है sulphuric acid, H two S O four. H two S O four को हम अम्लों का राजा बोलते हैं, किंग ऑफ एसिड बोलते हैं। इसको हम ऑयल ऑफ विट्रोल के नाम से भी जानते हैं H two S O four को। पहला ऑप्शन है आपका acetic acid, C H three C double O H, इसको हम सिरका के नाम से भी जानते हैं, विनेगर के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट 85 नंबर क्वेश्चन, पोटेशियम का परमाणु संख्या 19 है, ठीक है 19 है, इसके द्रव्यमान संख्या मास नंबर उनचालीस है, तो इसके परमाणु के नाभिक में न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन का संख्या बताना है कितना होगा। ऐसा क्वेश्चन आपको हम पहले ही बता चुके हैं। मान लीजिए ये आपका न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस में आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होते हैं और इलेक्ट्रॉन उसका बाहरी कक्षा में चक्कर लगाते रहते हैं। तो यहाँ पे पूछा है कि निकालना है न्यूट्रॉन का संख्या निकालना है और आपको परमाणु संख्या, परमाणु संख्या पता है ना क्या होता है कि न्यूक्लियस में मौजूद जो प्रोटॉन का संख्या होता है ना, वही आपका परमाणु संख्या एटॉमिक नंबर होता है। तो प्रोटॉन का संख्या यहाँ पे P कितना दिया हुआ है, 19 दिया हुआ है। और मास नंबर, मास नंबर पता है क्या होता है ना कि न्यूक्लियस में मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का संख्या जो है वही आपका मास नंबर द्रव्यमान संख्या कहलाता है। तो मास नंबर मास नंबर बराबर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन का संख्या, दोनों को जोड़ने के बाद आपको मास नंबर मिलता है, द्रव्यमान संख्या मिलता है। तो द्रव्यमान संख्या आपको उनचालीस दिया हुआ है, थर्टी नाइन दिया हुआ है। प्रोटॉन का संख्या आपको उन्नीस दिया हुआ है, तो यहाँ से आपको न्यूट्रॉन का संख्या मिल जाएगा जो कि कितना हो जाएगा, उनचालीस में से उन्नीस घटा दीजिएगा तो बीस मिलेगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि उसके न्यूक्लियस में मौजूद न्यूट्रॉन का संख्या बीस होगा। 86 नंबर क्वेश्चन, स्थिर या गति अवस्था में परिवर्तन का प्रतिरोध करने के लिए एक वस्तु की प्रकृति को क्या कहा जाता है? मान लीजिए कोई भी वस्तु आपका गति अवस्था में है और कोई भी वस्तु एक विरामावस्था में है, तो जो भी एक्सटर्नल फोर्स के कारण जो भी इसमें चेंजेज होते हैं उसका प्रतिरोध करने के लिए जो प्रकृति होता है, जो नेचर होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम जड़त्व बोलते हैं। Newton first law, Newton first law क्या बोलता है कि कोई भी वस्तु गति की अवस्था में है तो गति की अवस्था में ही रहना चाहता है, कोई भी वस्तु विरामावस्था में है तो विरामावस्था में ही रहना चाहता है जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स, बाय फोर्स नहीं लगाया जाए। नेक्स्ट क्या है, 89 नंबर क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन। अगर अभी तक वीडियो को आप लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है, क्या है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी के समय कितने तत्व ज्ञात थे, कितने एलिमेंट ज्ञात थे? तो मेंडलीफ के आवर्त सारणी के समय टोटल तिरसठ एलिमेंट ज्ञात थे और न्यूलैंड के समय टोटल छप्पन एलिमेंट ज्ञात थे। न्यूलैंड के समय छप्पन और मेंडलीफ के समय तिरसठ। मेंडलीफ का आवर्त सारणी फेल क्यों हुआ था? क्योंकि कोबाल्ट और निकेल का परमाणु भार को रखने में ये फेल हो गए थे। कोबाल्ट का परमाणु भार कितना होता है? अंठावन पॉइंट नौ होता है और निकेल का परमाणु भार आपका अंठावन पॉइंट सात होता है। अगर परमाणु भार के क्रम में रखना था तो निकेल पहले आता कोबाल्ट से, लेकिन कोबाल्ट पहले इन्होंने रखा था और निकेल को बाद में रखा था, इसीलिए फेल हो गया था मेंडलीफ का आवर्त सारणी। मेंडलीफ ने अपने आवर्त सारणी में पीरियोडिक टेबल में कुछ स्थान छोड़ के रखा था, जो कि बाद में मोजले ने इस खाली स्थान को भरा था। खाली स्थान क्या नाम था? एक्का बोरॉन, एक्का बोरॉन, एक्का एल्युमिनियम, एक्का एल्युमिनियम, ठीक है, और एक्का सिलिकॉन। इंपॉर्टेंट है, नाम याद करिएगा। एक्का बोरॉन को बाद में मोजले ने एटॉमिक नंबर जिसका 21 होता है स्कैंडियम से रिप्लेस कर दिया।
एक्का एल्युमिनियम को जिसका एटॉमिक नंबर 31 होता है गैलियम के साथ रिप्लेस कर दिया। एक्का सिलिकॉन को जर्मेनियम के साथ जिसका एटॉमिक नंबर 32 होता है जर्मेनियम के साथ रिप्लेस कर दिया। ठीक है, एग्जाम में पूछता है कि एक्का बोरॉन को किस चीज़ से रिप्लेस किया गया है, स्कैंडियम से। एक्का एल्युमिनियम को गैलियम से रिप्लेस किया गया है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में, मोजले वाला पीरियोडिक टेबल में, और एक्का सिलिकॉन को जर्मेनियम के साथ रिप्लेस किया गया है। ठीक है, इसका आंसर कितना हो जाएगा मेंडलीफ की आवर्त सारणी का? ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आज के लिए यहीं तक रखते हैं। अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर दीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।